Hello everyone, this is Anuj Verma and welcome again on our YouTube channel VAP Study Point. Please like, share and subscribe our YouTube channel VAP Study Point. Previous video में हम PRONOUN पढ़ रहे हैं, तो PRONOUN में हमने पर्सनल PRONOUN पढ़ा था, यानी परसों हमारी सैटरडे को वीडियो डली थी, तो उसमें पर्सनल PRONOUN कंप्लीट किया था। ठीक है दोस्तों, तो आज हम पर्सनल PRONOUN से आगे पढ़ेंगे DEMONSTRATIVE PRONOUN। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं DEMONSTRATIVE PRONOUN, उसके बाद हम पढ़ेंगे DEMONSTRATIVE PRONOUN के एग्जाम्पल। ठीक है, तो ये देखते हैं हम DEMONSTRATIVE PRONOUN की डेफिनेशन। तो word, words for noun to point out objects, यानी कि DEMONSTRATIVE PRONOUN क्या होता है, जो वर्ड, ऐसे वर्ड जो कि अपने आसपास या फिर दूर की वस्तुओं को डेमोनेस्ट करें, यानी कि उन्हें संकेतित करें, तो उन्हें क्या कहते हैं हम, DEMONSTRATIVE PRONOUN कहते हैं। तो इसमें ये कुछ वर्ड दिए हुए हैं जो इनसे डिनोट करते हैं, इन्हें पॉइंट आउट करते हैं। ठीक है, तो कौन कौन से वर्ड हमारे, दिस है। दिस क्या होता है, दिस पास की वस्तु को डिनोट करने के लिए लगाते हैं, पास की यानी समीप की, नियर की सिंगुलर वस्तु के लिए हम दिस का प्रयोग करते हैं। हमारा दैट है, तो दैट, दैट का प्रयोग हम जो है सिंगुलर वस्तु यानी दूर की सिंगुलर वस्तु के लिए करते हैं। ठीक है, दूर की सिंगुलर वस्तु के लिए करते हैं। और दीज, दीज हमारा है, दीज का प्रयोग पास की कई सारी वस्तु यानी एक से अधिक प्लूरल वस्तु के लिए करते हैं दीज का प्रयोग। अब दोज है हमारा, तो दोज का प्रयोग हम दूर की बहुत सारी वस्तु के लिए करते हैं। दीज का प्रयोग, दीज का प्रयोग तो अभी बताया मैंने, पास की बहुत सारी वस्तु के लिए करते हैं, और दोज का दूर की बहुत सारी वस्तु के लिए करते हैं। सच का प्रयोग हम DEMONSTRATIVE PRONOUN के रूप में जो है सिंगुलर और प्लूरल दोनों में करते हैं। ठीक है जी। वन है, अब वन का प्रयोग हम ऐसे करते हैं, जब आप किसी शॉप पे जाते होंगे या कपड़े खरीदने जाते होंगे तो आपने देखा होगा कि वहाँ पे कहते हैं कि रेड वाला निकाल दो, रेड वाली टी शर्ट निकाल दो, रेड वाली शर्ट निकाल दो, तो दिस वन कहते हैं ना हम, दिस वन, दैट वन, या रेड वन, रेड वाला, ब्लैक वाला, या black one T shirt, black one shirt, या ब्लैक वन पैंट, तो वन का प्रयोग वहाँ पे करते हैं हम। ठीक है जी, किसी भी शब्द को। तो आपको समझ में आ गया होगा DEMONSTRATIVE PRONOUN क्या होता है। मैं एक बार फिर से बताता हूँ आपको DEMONSTRATIVE PRONOUN क्या होता है। Words for noun to point out objects, यानी कि ऐसे वर्ड्स जो कि दूर और पास की वस्तु को डिनोट करते हों, उन्हें संकेतित करते हों, तो क्या कहते हैं उन्हें हम DEMONSTRATIVE PRONOUN कहते हैं। तो आइए दोस्तों हम देखते हैं दिस का प्रयोग कहाँ पे होता है, यानी DEMONSTRATIVE PRONOUN में दिस का प्रयोग कहाँ होता है, यूज्ड ऑफ दिस। ठीक है, तो यूज ऑफ दिस देखते हैं हम। तो इसकी डेफिनेशन है यूज्ड फॉर नियरेस्ट थिंग और पर्सन यानी this used for nearest thing और person in singular form. This is my, जैसे इसका एग्जाम्पल है, यानी मैं देख बताता हूँ आपको, हिंदी में बताता हूँ एक बार। This used for nearest thing और पर्सन इन सिंगुलर फॉर्म, यानी कि दिस नियरेस्ट थिंग और पर्सन के लिए यूज होता है सिंगुलर फॉर्म में। यहाँ लिखा हुआ है ना सिंगुलर फॉर्म, यानी कि नियर की वस्तु, यानी जो हमारे समीप की वस्तु हैं उनके, उसके लिए सिंगुलर फॉर्म में दिस का प्रयोग करते हैं। जैसे दिस इज़ माई कैट, यह मेरी बिल्ली है, ठीक है। तो यहाँ पास में ही बैठी होगी उसके, तो इसने बोल दिया दिस इज़ माई कैट, ठीक है जी। उसके बाद है this is my pen which I bought, यह मेरा पेन है जो मैंने ख़रीदा था। तो ये पेन दिखा के, अब ये आप, आपके हाथ में पेन है, तो आप पेन दिखा के तो बोल देंगे this, this is my pen which I bought, तो ये मेरा पेन है जो मैंने ख़रीदा था, तो ये मेरे नियर की वस्तु है, तो नियर की के लिए हमने दिस लगा दिया, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ है दिस इज़ माई फादर। अब फादर मान लो आपके सामने आपके पापा खड़े हैं और किसी से आपको इंट्रोड्यूस कराना है, तो आप ये तो कहोगे दिस इज़ माई फादर, अगर पास हैं तो यही कहोगे, अगर पास में है तो ये कहोगे दिस इज़ माई फादर, अगर दूर हैं तो इशारा करके क्या हो गया आपके दैट इज़ माई फादर। तो दूर के लिए हम सिंगुलर वस्तु के लिए दैट लगाते हैं और पास की वस्तु के लिए दिस लगाते हैं। अभी हम आगे दैट की चर्चा करेंगे, आपके समझ में आ चुका होगा। आप हम दैट देखते हैं अब हम। तो दोस्तों अब देखते हैं यूज ऑफ दैट। तो दैट का प्रयोग क्या है, DEMONSTRATIVE PRONOUN में दैट कहाँ पे यूज होता है, तो दैट हमारा वहाँ यूज होता है। इसकी डेफिनेशन, डेफिनेशन है, देख लीजिए। यूज्ड फॉर, यानी that used for far thing और पर्सन्स इन सिंगुलर फॉर्म, यानी कि that used for far thing और पर्सन इन सिंगुलर फॉर्म। तो क्या है इसका हिंदी मीनिंग होगा, दैट का प्रयोग हम दूर की नहीं पास की, पास की वस्तु के लिए करते हैं, पास की वस्तु और व्यक्ति के लिए करते हैं। तो क्या है इसका, बहुत सारी दैट का प्रयोग जो है हम दूर की वस्तु के लिए करते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसके कुछ एग्जाम्पल हैं, जैसे दैट इज़ माई फैन, इसका प्रयोग सिंगुलर में होता है, ये देख लीजिए आप, दूर की वस्तु के लिए सिंगुलर में होता है। जैसे कहेंगे वो आदमी जा रहा है, ठीक है, तो वो आदमी जा रहा है, दैट मैन इज़ गोइंग, तो क्या कहेंगे हम, दैट मैन इज़ गोइंग, वह आदमी जा रहा है, दैट मैन इज़ गोइंग, ठीक है। तो आगे देखेंगे हम यूज्ड फॉर फार थिंग और पर्सन इस सिंगुलर फॉर्म, सॉरी ये तो डेफिनेशन बता दिया मैंने, एक बार और बता देता हूँ आपको मैं। That use for far thing और पर्सन इन सिंगुलर फॉर्म, यानी दूर की चीज़ों के लिए जो प्रयोग होता है सिंगुलर फॉर्म में, तो वहाँ दैट, दैट का प्रयोग करते हैं हम, ठीक है। तो इसके एग्जाम्पल हैं that is my book which I bought, which I यहाँ ऐसे लगेगा विच आई बोट, ठीक है। तो यह वही पुस्तक है, वह वही पुस्तक है जो मैंने खरीदी थी, तो दूर इशारा करके कहेंगे वह वही पुस्तक है जो मैंने लिखी थी, सॉरी यहाँ लिखा हुआ है रोट, तो जो मैंने लिखी थी यह वही पुस्तक है।
तो दैट इज़ अ मैन, वह एक आदमी है। हम दूर से अगर कोई जा रहा है, अभी जैसे मैंने बताया था पहला एग्जांपल भी, वहाँ आदमी खड़ा है तो ये तो कहेंगे दैट इज़ अ मैन, वह एक आदमी है। तो दूर की वस्तु को डिनोट करने के लिए हम दैट का प्रयोग करते हैं सिंगुलर फॉर्म में। अब यहाँ देखते हैं तीसरा एग्जाम्पल हमारा है, third example, that is cow in the field, यानी वहाँ फील्ड में गाय है। तो एक दूर फील्ड यानी खेत से बाहर कोई खड़ा आदमी, तो क्या कहेगा उससे, तो ये तो कहेंगे that is a cow in the field, यानी वहाँ खेत में गाय है। तो ये थोड़ी कहेंगे ये है खेत में गाय है, तो कहेंगे वहाँ खेत में गाय है या वह वह गाय खेत में है। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, दैट का प्रयोग करेंगे दूर की वस्तु के लिए सिंगुलर फॉर्म में। आपकी समझ में आ गया होगा। अब देखते हैं हम दीज का प्रयोग। तो दोस्तों यूज ऑफ दीज, तो दीज का प्रयोग क्या है हमारा, DEMONSTRATIVE PRONOUN में दीज को कहाँ पे यूज करते हैं हम ये देखते हैं। तो दीज का डेफिनेशन है इसकी, यूज ऑफ दीज की डेफिनेशन है, these used for nearest thing और पर्सन इन प्लूरल फॉर्म। ठीक है जी, वहाँ क्या था देखो मैं बताता हूँ आपको। दिस तो था पास की एक वस्तु को दिखाने के लिए, दैट था दूर की एक वस्तु को दिखाने के लिए। अब ये दीज है तो ये है पास की वस्तु दिखाने के लिए, यानी कि ये प्लूरल फॉर्म में दिखाया गया। ये दोनों सिंगुलर फॉर्म में दिखाते थे, पास की ये दूर की, और ये जो है आपका प्लूरल फॉर्म में दिखाएगा पास की वस्तु दीज. ठीक है, तो यहाँ देखते हैं हम यूज्ड फॉर नियरेस्ट, यानी these use for nearest thing और पर्सन इन प्लूरल फॉर्म। तो दीज किस लिए यूज होता है, नियर की वस्तु दिखाने के लिए, यानी पास की या समीप की वस्तु दिखाने के लिए प्लूरल फॉर्म में यूज होता है। तो इसके कुछ एग्जाम्पल देख लीजिए, जैसे कि ये हैं, फर्स्ट एग्जाम्पल ये है हमारा, दीज आर माई पेरेंट्स. तो अब ये मान के चलिए आप कहीं पार्टी में जाते हैं या फिर किसी के घर जाते हैं, तो अपने माता पिता के साथ में जाते हैं, अपने पेरेंट्स के साथ जाते हैं, तो वहाँ पे यही तो कहेंगे आप, अगर वे पूछेंगे कि ये कौन है आपके साथ, तो यही तो कहेंगे दीज आर माई पेरेंट्स. क्या कहेंगे, दीज आर माई पेरेंट्स. तो कैसे इंट्रोड्यूस कराएंगे हम उन्हें, तो पास हो गए ना वे, पास की वस्तु में प्लूरल फॉर्म। तो यहाँ दो हैं वे, माता पिता दो होते हैं तो प्लूरल फॉर्म होती है, तो इसलिए हम उन्हें ऐसे ही इंट्रोड्यूस कराएंगे, पास की वस्तु हो जाएंगी। ठीक है, सेकंड है हमारा these are my book which I bought, यह मेरी पुस्तक है जो मैंने खरीदी थी। ठीक है, तो इसमें पुस्तक बहुत सारी हैं, books, these are my books, यहाँ ऐसा लगेगा क्योंकि बुक तो सिंगुलर हो जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो हम पास की वस्तु के लिए प्लूरल फॉर्म में दीज का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट एग्जांपल देख लीजिए, दीज आर द स्टूडेंट, ये स्टूडेंट हैं, यह सब स्टूडेंट हैं कह सकते हो आप। ठीक है जी, तो हम क्या करेंगे, दीज का प्रयोग प्लूरल फॉर्म में करेंगे पास की वस्तु के लिए। अब दैट का प्रयोग, सॉरी हम दोज का प्रयोग देख लेते हैं। तो दोज का प्रयोग हम कहाँ करेंगे, दोज का प्रयोग हम प्लूरल वस्तु के लिए, दूर की वस्तु के लिए करेंगे।
तो दोस्तों देखते हैं हम दोज का प्रयोग, यूज ऑफ दोज. तो दोज का प्रयोग कहाँ करते हैं हम DEMONSTRATIVE PRONOUN में। तो DEMONSTRATIVE PRONOUN में हम दोज का प्रयोग कहाँ करते हैं, इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। Those used for far thing और पर्सन इन प्लूरल फॉर्म। ठीक, तो गाइज हम DEMONSTRATIVE PRONOUN में दोज देखते हैं, यूज ऑफ दोज. तो दोज का प्रयोग कहाँ करते हैं हम, ठीक है। तो those used for far thing और पर्सन इन प्लूरल फॉर्म, ठीक है, यहाँ लिखा हुआ प्लूरल फॉर्म, तो आप समझ गए होंगे। दीज का प्रयोग कहाँ था, दीज का प्रयोग था नियरेस्ट थिंग के लिए, यहाँ दोज का प्रयोग है फार थिंग के लिए, यानी दूर की चीज़ों के लिए, ठीक है जी। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे एग्जाम्पल देखते हैं। दोज आर माई फ्रेंड्स, वह मेरे फ्रेंड्स हैं, ठीक है। तो दूर के लिए हम दोज का प्रयोग करेंगे, दूर की वस्तु के लिए प्लूरल फॉर्म में, ठीक है दोस्तों। तो ये देखते हैं, those are my teachers, those are my teachers, यह वे मेरे टीचर्स हैं, वे सारे मेरे टीचर्स हैं, ठीक है जी। दोज आर माई चिल्ड्रंस, तो क्या करेंगे हम, दो जो है वो नियरेस्ट। अब देखते हैं हम कुछ, मैं बता देता हूँ एक बार, इनमें कंफ्यूज ना हो जाएं आप, तो मैं बता देता हूँ आपको एक बार सही से। तो मैंने बताया दिस का प्रयोग, दिस का प्रयोग समीप की यानी नियर की सिंगुलर वस्तु के लिए करते हैं, ठीक है दोस्तों, नियर की सिंगुलर वस्तु के लिए करते हैं। और दैट, दैट का प्रयोग फार की सिंगुलर वस्तु के लिए करते हैं, ठीक है, फार की सिंगुलर वस्तु के लिए करते हैं। इससे पहले हमने पढ़ा था दीज, दीज का प्रयोग हम नियर की प्लूरल वस्तु के लिए करते हैं, नियर की प्लूरल वस्तु के लिए करते हैं। उसके बाद आता है हमारा यही जो पढ़ा है हमने दोज, दोज का प्रयोग हम फार की प्लूरल वस्तु के लिए करते हैं। तो आपके सिंगुलर प्लूरल समझ में आ, आ चुका होगा। अब हम सच देखते हैं, तो सच का प्रयोग हम कहाँ करते हैं। तो गाइस देखते हैं हम DEMONSTRATIVE PRONOUN में जो है सच का प्रयोग, यूज ऑफ सच। तो सच का प्रयोग हम कहाँ करते हैं, सच का प्रयोग DEMONSTRATIVE PRONOUN में सिंगुलर और प्लूरल दोनों के लिए ही यूज करते हैं, दोनों में ही हम इसका यूज करते हैं। तो इसके कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं हम। Such is your mistake that he will not forgive you, कि आपकी गलती कुछ ऐसी है, इसका हिंदी मीनिंग होगा आपकी गलती कुछ ऐसी है कि वो आपको कभी माफ़ नहीं कर सकता, ठीक है, ये माफ़ नहीं कर सकता है, कभी भूल नहीं सकता। तो यहाँ पे सिंगुलर में प्रयोग हुआ है इसका। अब प्लूरल में देख लेते हैं, प्लूरल में कहाँ प्रयोग करते हैं। तो nobody can forgive you for a such a mistake, नहीं आपको आपकी ऐसी गलती के लिए कोई भी नहीं भुला सकता है, कोई भी माफ़ नहीं करेगा, ठीक है दोस्तों। तो ये है हमारा प्लूरल वाला sentence, criminals are restricted such by law, ठीक है दोस्तों। तो ये सिंगुलर और प्लूरल दोनों में प्रयोग होता है। वन का प्रयोग देख लेते हैं हम। वन का प्रयोग क्या होता है हमारा, यूज ऑफ वन। तो वन नॉर्मली आप जानते होंगे, जैसे आप किसी की शॉप पे जाते हैं या क्लोथ की शॉप पे जाते हैं तो वहाँ पे क्या करते हैं, वन। तो यूज ऑफ वन क्या होता है हमारा, ये रेड वन कहते हैं आप, red one, red one, black one. तो क्या कहते हैं हम, आप जब भी किसी दुकान पर जाके किसी चीज़ को संकेत करते हैं, किसी कपड़े को संकेत करते हैं, डेमोन्स्ट्रेट करते हैं उसे, तो यही तो कहते हैं this one, that one, sorry हाँ this one, black one, red one. तो ये तो बोल देंगे आपके ये वाला निकाल दो, लाल वाला निकाल दो, काला वाला निकाल दो या सफ़ेद वाला निकाल दो। टी शर्ट लेते हैं आप तो क्या कहते हैं, वाइट वन, वाइट वन या फिर रेड वन, ये लिखा हुआ भी है रेड वन, तो यही तो बोलते हैं रेड वन, रेड वाला, वो वाला। तो इस तरीके से हम वन का प्रयोग करते हैं। अब आगे हम INTERROGATIVE PRONOUN पढ़ेंगे, ठीक है दोस्तों। गाइज हम देखते हैं INTERROGATIVE प्रोनाउंस। तो INTERROGATIVE PRONOUN क्या होता है हमारा, words used for nouns to ask questions is called interrogative pronoun, ठीक है। तो क्या है इसका मतलब, ऐसे वर्ड्स जो कि क्वेश्चन पूछने के लिए प्रयोग किए जाते हैं, जिनसे क्वेश्चन किया जाता हो, वो क्या कहलाते हैं हमारे, वो कहलाते हैं INTERROGATIVE प्रोनाउंस। क्या INTERROGATIVE प्रोनाउंस, कौन से वर्ड जिनसे क्वेश्चन किए जाते हो, जैसे कि डब्ल्यू एच के कुछ वर्ड होते हैं ये, who, whom, whose, which, what, ये ऐसे वर्ड हैं जिनसे हम क्वेश्चन करते हैं। तो देखते हैं हु का प्रयोग कहाँ होता है हमारा। हु का प्रयोग हम क्वेश्चन यानी सब्जेक्ट का पता करने के लिए करते हैं, यानी नोइंग सब्जेक्ट, नोइंग सब्जेक्ट के लिए करते हैं, सब्जेक्ट जानने के लिए। हुम का प्रयोग, हुम का प्रयोग हम ऑब्जेक्ट का पता करने के लिए करते हैं। क्या करते हैं, हुम का प्रयोग ऑब्जेक्ट का पता करने के लिए करते हैं। हुज का प्रयोग हम अधिकार यानी किसी भी वस्तु पे किसका अधिकार है उसके लिए करते हैं। हुज का प्रयोग किसके लिए, पोजेशन के लिए करते हैं, अधिकार के लिए। विच का प्रयोग हम वाक्य में किसी वस्तु या व्यक्ति, वस्तु का वैकल्पिक यानी ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्टिव के लिए करते हैं। क्या कहते हैं हम इसे, ऑब्जेक्टिव या वैकल्पिक कह सकते हैं आप हिंदी में। विच का प्रयोग यानी चॉइस के लिए करते हैं, चॉइस के लिए। और वाट का प्रयोग हम करते हैं किसी भी पद या व्यवसाय को जानने के लिए वाट का प्रयोग करते हैं। तो इन्हें अब हम एक एक को डीपली पढ़ेंगे। जैसे हु है, हु का प्रयोग है डीपली, उससे देखेंगे हम किसके थ्रू, हम देखेंगे एग्जाम्पल के थ्रू।
तो गाइस देखते हैं हम यूज ऑफ हु और यूज ऑफ हुम। तो हु का प्रयोग हमने बताया था सब्जेक्टिव केस यानी सब्जेक्ट का पता करने के लिए करते हैं, ठीक है। जैसे हु वर स्टडिंग यानी कौन पढ़ रहा था, कौन पढ़ रहे थे, ठीक है। तो यहाँ द स्टूडेंट वर स्टडिंग, इसका आंसर आता है द स्टूडेंट्स वर स्टडिंग, तो स्टूडेंट पढ़ रहे थे। हु आर यू, तो आई एम अनुज। तो इस तरीके से हम सब्जेक्ट का पता करने के लिए हु का प्रयोग करते हैं। हुम का प्रयोग, यूज ऑफ हुम, तो हुम का प्रयोग हम ऑब्जेक्ट का पता करने के लिए करते हैं। किसका? ऑब्जेक्ट का पता करने के लिए करते हैं। जैसे whom did the teacher, whom did the, whom did the punish आएगा यहाँ पे, ये गलत हो गया है। Whom did the punish, whom did the T E teacher punished, punish, ठीक है। तो इसका आंसर मिल जाएगा हमें, टीचर ने स्टूडेंट को पीटा, the teacher punish the student. तो इस तरीके से you to whom were you speaking, आप किससे बात कर रहे थे, ठीक है। I was speaking to Ram. तो यहाँ हमें ऑब्जेक्ट का पता चल रहा है। जैसे हु वर यू स्टडिंग या हु वर यू स्टडिंग, आप किससे बात कर रहे थे, ठीक है। हु वर यू स्टडिंग यानी कौन पढ़ रहा था, इसका होगा आप कौन पढ़ रहा था। तो द स्टूडेंट वर स्टडिंग, तो यहाँ हमें पता चल गया हु की जगह क्या आ गया, स्टूडेंट वर स्टडिंग यानी स्टूडेंट पढ़ रहे थे। इस तरीके से हु आर यू, तो मैं लिख सकता हूँ आई एम अनुज। तो यहाँ भी हमें पता चल गया कि ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट का पता चल गया, किसका, सब्जेक्ट का पता चल गया। तो ऐसे ही होम का ऑब्जेक्ट के लिए करते हैं। होम डिड द टीचर, ये गलत है, टी एस ई एच होगा ना, यहाँ आर लग जाएगा इसमें। तो whom did the teacher punish, तो टीचर ने किसको पनिश किया। तो यहाँ पे हमारा सब्जेक्ट तो पहले से ही है, ये सब्जेक्ट है हमारा, तो यहाँ पे हमारा द स्टूडेंट ये ऑब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो ऑब्जेक्ट का पता करने के लिए हम होम का प्रयोग करते हैं। इस तरीके से ही हम आगे देखेंगे हुज का और दो हुज का प्रयोग। तो गाइस देखते हैं हम यूज ऑफ हुज। तो हुज का प्रयोग हम पोजेशन के लिए करते हैं, यानी अधिकार, जो जिसका अधिकार है उसे दिखाने के लिए या डिनोट करने के लिए करते हैं। जैसे हुज मोबाइल इज़ दिस, तो यह किसका मोबाइल है, तो हम कहेंगे दिस मोबाइल इज़ योर्स, यह तुम्हारा ही मोबाइल है, ठीक है। तो इस इस तरीके से हमें उसका जिस पर अधिकार है, जिस चीज़ पर किसी का भी अधिकार है उसका पता चल जाता है। तो पोजेशन के लिए हम क्या करते हैं, हुज का प्रयोग करते हैं। जैसे whose pen is this, this pen is mine, यानी यहाँ पे हमें अधिकार का पता लग रहा है कि इस चीज़ पर किसका अधिकार है, इस थिंग पर किसका अधिकार है। तो हम क्या करते हैं, हुज का प्रयोग पोजेशन के लिए करते हैं, ठीक है जी। अब विच का देख लेते हैं। तो विच का प्रयोग हम चॉइस के लिए, चॉइस या सिलेक्शन के लिए करते हैं। जैसे which is your car, which is your car, this red car is mine, ठीक है। तो विच इज़ योर हाउस, तो तुम्हारा, तुम्हारी कार कौन सी है, यहाँ पता लग रहा है हमें तुम्हारी कार कौन सी है, तो the red car is mine. तो इस तरीके से यह है विच इज़ योर हाउस, तो दिस हाउस इज़ माइन। तो यहाँ पे हमें चॉइस का पता लग रहा है। अगर मान लो एक जगह कई सारी कार खड़ी हैं तो उसमें से पूछेंगे विच इज़ योर कार, तुम्हारी कार कौन सी है, तो वहाँ कई कलर की कार हैं, तो ये बताएंगे आपको the red car is mine. तो मैं ये तो कहूँगा, या आप भी कहेंगे the red car is mine. मान लो एक जगह पार्किंग में दस गाड़ी खड़ी हैं, वो अलग अलग कलर, कलर की हैं, तो मैंने आपसे पूछा कि विच इज़ योर कार, क्या आपकी कार कौन सी है, तो आप बताएंगे the red car is mine. वहाँ रेड कार, रेड कलर की कार भी है, तो आप बताएंगे the red car is mine. इस तरीके से ही यहाँ पे है विच इज़ योर हाउस. अब मान लो हाउस तो बहुत ही रहते हैं आपके आसपास में, बहुत सारे हाउस रहते हैं, तो कैसे बताएंगे दिस हाउस इज़ माइन, इशारा करके ही तो बताएंगे दिस हाउस इज़ माइन. तो इस तरीके से ही इनके हम आगे कुछ रूल देखते हैं जो इन पे आधारित हैं। तो गाइस ये दो तीन रूल हमारे इन्हें देख लेते हैं। जैसे प्रीपोजिशन प्लस होम का प्रयोग हम कर सकते हैं, लेकिन प्रीपोजिशन प्लस हु का प्रयोग नहीं कर सकते हैं, ये हमारा गलत होता है। जैसे एग्जांपल है हमारे with you, with who are you going, तो आप किसके साथ जा रहे हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम विद हु, ये हमारा सेंटेंस गलत हो जाएगा क्योंकि हम हु प्लस प्रीपोजिशन का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। प्रीपोजिशन हो गया हमारी, ये हो गया, हु हो गया, तो यहाँ पे हम प्रीपोजिशन प्लस हु का प्रयोग नहीं कर सकते हैं। इस तरीके से हम ये हमारा राइट सेंटेंस है। जैसे with whom are you going, किस, आप किसके साथ जा रहे हैं, तो ये क्या है, ये हमारा सही सेंटेंस है। तो प्रीपोजिशन प्लस होम का प्रयोग हम कर सकते हैं, प्रीपोजिशन प्लस हु का प्रयोग नहीं करते हैं। जैसे नेक्स्ट हमारा देखते हैं हम, by who the three musketeers are was written, क्या by who the three musketeers was written, तो ये हमारा सेंटेंस गलत हो जाएगा क्योंकि यहाँ पे प्रीपोजिशन प्लस हु का प्रयोग हो रहा है, तो ये हमारा सेंटेंस क्या हो जाएगा, ये रॉन्ग सेंटेंस हो जाएगा। तो आगे देखते हैं हम, by whom the three musketeers written, तो यहाँ क्या है, ये हमारा प्रीपोजिशन है, ये हमारा होम लगा हुआ है, तो यहाँ पे हम इसका प्रयोग कर सकते हैं। अगर इफ़ यदि हमारा जो हु है उसके बाद विद आए, यानी सेंटेंस के लास्ट में प्रीपोजिशन आए, तो हम हु का प्रयोग कर सकते हैं। जैसे ये सेंटेंस लिखा हुआ है who are you going with, तो ये हमारा सेंटेंस करेक्ट हो जाएगा। यदि सेंटेंस में लास्ट में वर्ब आए और हु पहले आ जाए तो हम क्या करते हैं, उसमें हु प्लस प्रीपोजिशन का प्रयोग कर सकते हैं उस सेंटेंस में, लेकिन साथ में नहीं होना चाहिए, बाद में होना चाहिए। ठीक है दोस्तों, तो आज हमने क्या देखा, एक DEMONSTRATIVE PRONOUN और एक INTERROGATIVE PRONOUN. तो आज हमने दोनों ख़त्म कर दिए, तो तीन PRONOUN ख़त्म कर लिए हमने। ठीक है, एक परसों पढ़ा था हमने पर्सनल PRONOUN. तो आज के लिए इतना ही रखते हैं, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे फिर। तो जब तक के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और, अ, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। थैंक यू दोस्तों।